प्रदूषण की रियल टाइम इंफॉर्मेशन के लिए आज ही Skymet AQI app download करें और अपनों की सेहत का रखें ख्याल।
नमस्कार, मैं हूं महेश पलावत, आप देख रहे हैं Skymet Weather. आप सबका स्वागत है और ये है देश भर का मौसम अपडेट और पूर्वानुमान। तो पिछले 24 घंटों में हमने देखा कि दक्षिण भारत में अभी भी अच्छी बारिश जारी है, पूर्वोत्तर भारत में भी बारिश की गतिविधियां काफ़ी अच्छी हुई हैं। पूर्वी भारत में और मध्य भारत के कई इलाकों में बारिश की गतिविधियों में काफ़ी ज़्यादा कमी देखने को मिली है। गुजरात में भी कुछ इलाकों में बारिश की गतिविधियां ठीक ठाक रही। हरियाणा और उसके आसपास के इलाकों में झमाझम बारिश कई इलाकों में देखने को मिली और जो पहाड़ी इलाके थे उस इलाके में जो बादल फटने जैसी स्थिति थी और बहुत ज़्यादा मूसलाधार बारिश हो रही थी उसमें भी कमी आई है। लेकिन अब पहले शुरुआत करेंगे इस वीडियो की मध्य भारत से, क्योंकि मध्य भारत में ही इस समय एक्सिस ऑफ मानसून ट्रफ थी। तो जो लो प्रेशर एरिया था वो धीरे धीरे गुजरात से बाहर की तरफ जाने लगा है, यानी कि धीरे धीरे और पूर्व ये पश्चिमी दिशा में चला जाएगा और अरब सागर में चला जाएगा। तो जो गुजरात में है बारिश की गतिविधि में आज कमी आने वाली है। जो पिछले 2-3 दिनों से अच्छी बारिश दक्षिणी जिलों में हो रही थी उस इलाके में अब धीरे धीरे कमी आ जाएगी। तो आज 16 और 17 दो जो दिन है वो राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के ज़्यादातर इलाकों के लिए एक तरह से शुष्क रहेंगे, बारिश की गतिविधियाँ कम होंगी और जिस इलाके में होगी वो गरजने वाले बादल बन जाते हैं क्योंकि नमी बनी हुई है और जैसे ही तापमान बढ़ते हैं तो गरजने वाले बादल बनते हैं। तो एक दो जगह पर काफ़ी तेज बारिश होती है लेकिन बहुत कम दायरे में होती है, 5 से 10 किलोमीटर के रेडियस में। <coughs> बाकी इलाकों में मौसम शुष्क और गर्म बना रहेगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि अभी जो मराठवाड़ा है, मध्य महाराष्ट्र, कोकण एंड गोवा, इस इलाके में यानी तटीय महाराष्ट्र, इस इलाके में मूसलाधार बारिश जारी रहेगी और 2 दिनों के बाद इसमें कमी आएगी। और मध्य प्रदेश के जो इलाके हैं इस इलाके में जो दक्षिणी है और दक्षिण पश्चिमी जिले हैं इस इलाके में कुछ न कुछ वेदर एक्टिविटी होती रहेगी। 17 तारीख से जो पूर्वी मध्य प्रदेश है, सीधी, सतना, पाना और सिंगरौली हो गया और उमरिया, दमोह, इन इलाकों में बारिश की गतिविधियाँ बढ़ेंगी और 18 तारीख से मध्य प्रदेश के लगभग पूरे जिलों में बारिश की गतिविधियाँ अच्छी हो जाएंगी। 18 और 19 तारीख को, 18 या 19 तारीख को हमें उम्मीद है कि ग्वालियर, दतिया, मुरैना और उसके आसपास के इलाकों में काफ़ी अच्छी यानी मूसलाधार बारिश देखने को मिल सकती है। छत्तीसगढ़ में भी मानसून अभी कमज़ोर बना हुआ है, लेकिन मानसून 17-18 तारीख से इस इलाके में भी रिवाइव होने की उम्मीद दिखाई दे रही है। अगर उत्तर भारत की बात करें तो उत्तर भारत में इस समय जो ट्रफ रेखा है वो उत्तराखंड से लेकर के पूर्वोत्तर राज्यों तक बनी हुई है और असम में एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है। तो जो अभी हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, इन इलाकों में अगले 24 घंटों तक तो मानसून काफ़ी कमज़ोर रहेगा, लेकिन कल या परसों जो मानसून की गतिविधियां हैं काफ़ी ज़्यादा उग्र एक बार फिर होने वाली हैं। उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में एक बार फिर मूसलाधार बारिश के साथ साथ जलभराव और हो सकता है कि एक दो स्थानों पर बादल फटने जैसी स्थिति बन जाए। <coughs> यानी कि जो भी लोग प्लान कर रहे हैं पहाड़ों की तरफ जाने का, वो अभी अवॉइड करें कम से कम 2-3 दिनों के लिए, क्योंकि उस समय बारिश की गतिविधियां बहुत ज़्यादा होंगी और आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। तो ये गनीमत मतलब कि अच्छा यही रहेगा कि आप थोड़ा सा अवॉइड करें, वेट करें और उसके बाद एक हफ्ते के बाद जब मानसून थोड़ा सा इस इलाके में कमज़ोर पड़ने लगेगा तब वहाँ जाने की प्लान बनाएं। और पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश, इन इलाकों में मानसून का रिवाइवल अगले 24 से 48 घंटों में एक बार फिर होगा। अभी तक जो बारिश की गतिविधियां थी वो टुकड़ों में थी। 18 तारीख से 17 की रात या 18 तारीख से झमाझम बारिश, यानी कई इलाकों में काफ़ी तेज बारिश होने की संभावना दिखाई दे रही है, खास करके पश्चिमी और दक्षिण पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, जैसे कि मेरठ से लेकर के बुलंदशहर, ये एटा, मथुरा, हाथरस, आगरा, अलीगढ़, इन सारे इलाकों में काफ़ी तेज बारिश होने की संभावना है। झांसी, ग्वालियर <coughs> और इसके आसपास के इलाकों में भी बारिश की गतिविधियाँ काफ़ी तेज होंगी। और ऐसे ही पूर्वी भारत में बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल में भी मानसून 17 तारीख से रिवाइव करेगा, यानी कि दोबारा एक्टिव होगा और अगले 3-4 दिनों तक बारिश की गतिविधियां काफ़ी अच्छी होने वाली हैं। हालांकि बाढ़ जैसी स्थिति इस बार देखने को नहीं मिलेगी बिहार में, क्योंकि नेपाल की पहाड़ियों पर बहुत ज़्यादा तेज बारिश नहीं होगी, लेकिन जो पूर्वोत्तर राज्य है उस इलाके में एक बार फिर बारिश की गतिविधियाँ बढ़ सकती हैं और काफ़ी जगहों पर तेज बारिश की संभावना नजर आ रही है। और गंगे पश्चिम बंगाल के साथ साथ उड़ीसा के कई भागों में बारिश की गतिविधियाँ हल्की से मध्यम ही रहेंगी। और अगर बात करें हम राजस्थान की, तो राजस्थान में भी 17 तारीख से तो मतलब बहुत ज़्यादा बारिश नहीं होगी। 18 तारीख से जब ये monsoon trough, axis of monsoon trough इस जगह आ जाएगी, यानी कि हरियाणा से लेकर के इस तरह से आगे जाएगी, तो उस समय अरब सागर से भी नमी वाली हवाएं आएंगी और बंगाल की खाड़ी से भी नमी वाली हवाएं आएंगी। जब इस तरह से हवाएं आएंगी तो पूर्वी राजस्थान में, यानी कि धौलपुर और ये कह सकते हैं चुरू, झुंझुनू, हनुमानगढ़, सीकर, अलवर, जयपुर, सवाई माधोपुर, कोटा, बूंदी, बारन, टोंक, भीलवाड़ा, इन सारे इलाकों में अच्छी बारिश होगी। और धीरे धीरे जैसे कि बारिश अभी आपने देखी थी, जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, फलौदी, नागौर, इन इलाकों में भी 18 और 19 तारीख को बारिश की गतिविधियां बढ़ जाएंगी। और उसी तरह गुजरात में भी बनासकांठा, सबरकांठा, इन इलाकों को 18, 19 और 20 तारीख में हो सकता है कि बारिश की गतिविधियां कुछ ठीक ठाक मिल जाएं और बाकी जो गुजरात के इलाके हैं उस इलाके में भी बारिश अच्छी होगी। और जैसे हमने बताया मध्य प्रदेश के ज़्यादातर इलाकों में, यानी कि इधर से सीधी, सतना, उमरिया, दमोह से लेकर के जो उज्जैन, रतलाम, नीमच, धार, खांडवा, खरगोन, इन सारे इलाकों में बारिश की गतिविधियां 17, 18 तारीख से बढ़ेंगी और काफ़ी अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। महाराष्ट्र में भी जो मानसून है अभी अच्छा बना हुआ है, काफ़ी अच्छी बारिश हो रही है, इसमें लगातार जारी रहेगी। लेकिन अब धीरे धीरे जो वेदर एक्टिविटी है वो सिमट जाएगी। जो तटीय महाराष्ट्र है वहाँ पर और मध्य महाराष्ट्र में, विदर्भ और मराठवाड़ा में 1-2 दिनों के बाद बारिश में थोड़ी सी कमी आने की संभावना नजर आ रही है। जो दक्षिण भारत की बात करें तो तटीय कर्नाटका, गोवा और उसके आसपास के इलाके यानी कि केरल के इलाकों में बारिश की गतिविधियां काफ़ी अच्छी रहने वाली हैं। गोवा और उसके आसपास के इलाकों में 24 से 48 घंटों के दौरान हमें उम्मीद है कि भारी बारिश, भारी से अति भारी बारिश हो सकती है। हो सकता है कि 150-200 मिलीमीटर की बारिश कई इलाकों में देखने को मिल जाए। उसी तरह तटीय कर्नाटका में बेलगावी वगैरह में भी मूसलाधार बारिश के कारण जल भराव होने की संभावना हमें नजर आ रही है। तो पहले से ही थोड़ा सा सावधानी बरतने की जरूरत है। आंतरिक कर्नाटका में भी बारिश काफ़ी अच्छी रहने वाली है। तेलंगाना में बारिश की गतिविधियां लाइट टू मॉडरेट रहेंगी, एक दो अच्छा स्पेल देखने को मिल सकता है। रायलसीमा में भी जो बारिश की गतिविधियां हैं लाइट टू मॉडरेट रहेंगी। अभी जो 2 दिनों से तमिलनाडु में अच्छी बारिश चल रही थी इसमें थोड़ी सी कमी आएगी, लेकिन फिर भी मौसम पूरी तरह शुष्क नहीं रहेगा। और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में लाइट टू मॉडरेट और एक दो अच्छा स्पेल हो सकता है, लेकिन लक्षद्वीप के ज़्यादातर इलाके शुष्क रहेंगे। एक दो स्थानों पर हल्की बारिश होने की संभावना है। तो कुल मिलाकर के आज 16 तारीख है, 24 घंटे का और इंतजार है, उसके बाद मानसून रिवाइव करना शुरू कर देगा। 17 की रात या 18 की सुबह से कई इलाकों में बारिश की गतिविधियां बढ़ेंगी और मानसून पूरे भारत को एक बार फिर, यानी कि जो 2 दिनों की जो बीच में थोड़ा सा कमजोर पड़ा था वो एक बार फिर रिवाइव होने वाला है और पूरे भारत को अगले 4-5 दिनों तक झमाझम बारिश मिलेगी। और कुछ इलाकों में हो सकता है कि बारिश में कमी आए, क्योंकि जब भी ये जो मानसून होता है, हम ट्रॉपिक्स में हैं, जैसे हमने पहले ही बताया कि ये पिछले 8-10 सालों से हमने देखा है कि जो मानसून की जो रेन है, पैटर्न है, वो बदल गया है। पहले एक जैसी बारिश होती थी लगातार 100, 200, 300 किलोमीटर के दायरे में जो बारिश होती थी लगातार होती थी। अब क्या होता है कि जो 3 या 4 दिन में जो अमाउंट होता था बारिश का वो 4-5 घंटे में ही हो जाता है। तो पहले जो बारिश होती थी वो जो धीरे धीरे बारिश होती थी तो पानी ज़मीन में रमता था, उससे काफ़ी ज़्यादा फायदा होता था किसानों को और फसलों को, सबको। लेकिन अब जो मूसलाधार बारिश होती है तो बाढ़ की तरह पानी बह जाता है, वो ज़मीन में अंदर रम नहीं पाता। तो ये बारिश का अमाउंट तो वही है, लेकिन ये फ़ायदा थोड़ा सा कम होता है। तो इसलिए जो बारिश अभी भी देखेंगे तो आप एक डिस्ट्रिक्ट में अच्छी बारिश होगी, दूसरे में कम होगी, एक ही डिस्ट्रिक्ट में एक इलाके में तेज बारिश होगी और किसी में कम होगी। तो इस तरह की वेदर एक्टिविटी तो झेलनी पड़ेगी हमें जब तक एनवायरनमेंट हम धीरे धीरे रेस्टोर नहीं करते। कम से कम 5-10 करोड़ प्लांट लगाएं, यानी कि पेड़ पौधे लगाएं और उनको रेस्टोर रखें, यानी कि उनको ये नहीं कि लगा दिया और उसके बाद फिर मरने दिया, तो वो सब नहीं होना चाहिए। तो धीरे धीरे अगर हम एनवायरनमेंट को पर ध्यान देंगे, इकोसिस्टम को सुधारेंगे, तभी जा करके स्थिति सुधरेगी। Skymet Weather में अभी के लिए इतना ही।
मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर।